महारास्ट्र सरकार में सहयोगी शिफसेना गोरे गाउं की आरे कॉलोनी में पेड काटने को लेकर लगातार फिरोत कर रही है और इसी बीच पहली बार वधानसवा चुनाव लड़ रहे आधिते ठाकरे का बड़ा बयान सामने आया है तो आधिते ठाकरे में का है कि आरे में पेड काटने वाले अधिकारियों को सत्ता में आते ही पियो के भेज़ देंगे बतादे की पुलिस ने इलाके में आर्टिकर 1144 लागू कर दी और इसके बाद प्रदर्शन कर रहे करीब वा 100 से ज्यादा लोगों को हिरासत में लिया गया इसमें शिवसेना की उपनेता प्रियंका चतुरवेदी भी शामल थी